Hi everyone you're watching study time with Ranya So hope you are all good doing great So today in this video we are going to learn phraseography but हमारी कुछ short forms रह जए थी इसलिए पहले हम वह देख लेते हैं अफ्टराथ हम अपने phraseography complete करेंगे ओके तरह अपने phraseography कम्प्लीट करेंगे ऊके तो एद स्टाट पहले हमने large circles and small circles complete कर लिया था अब हम उसी के साथ phrasography देख रहे हैं अब हम देखते हैं कि हमारी short forms कौन-कौन सी बची है how कैसे बनाते है how short form है ऐसे बनेगा how you कैसे बनेगा you curved है beyond कैसे बनेगा beyond same है but above the line बनेगा large कैसे बनेगा जे अब अब दे लाइन जे आज यूज्वल डाग बनते हैं और can can above the line के ठीक है अब देखते हैं large circles in phrasiography लाज circles in phrasiography फर्स देखते हैं जिसी कि as we have हमें लिखना है अज आज यहाव ऐसा वर्ड है कि मूश्वली हर सेंटेंस में आए गई चाहे आज हो अगर यह एक साथ आता है वैसे तीनों के लिए short forms है अगर as we have एक साथ आ गया तो आप कैसे बनाएंगे as के लिए circle बनता है we के लिए w बनता है have के लिए यह बनता है आप ऐसे बनाएंगे अलग-अलग as we और have अलग-अलग बनाएंगे तो बहुत time consume करेंगा जब आप शॉर्टेंड में डिक्टेशन बगेरा देंगे तो तो उसी के लिए फ्रीजियोग्राफिय होती है कि कुछ words को अटाच करके साथ में ही लिखना जैसे कि as we have है so let's start कि as we have कैसे बनता है हम as के लिए big circle लेंगे as और vc में अटाच हो गया और ये v हो गया हमारा as we have as we have एसे ही as we can भी लिख सकते है as we को हम last circle में कर देंगे attach as के लिए small circle होता है लेकिन हमने जो v add कर दिया तो हम last circle बना देंगे as we can पूरा बना देंगे क्योंकि सिर्फ क्या ही बनेगा ऐसे ही अगर हमें as well as लिखना है तो वो भी ऐसे ही लिखेंगे as well as तो as well as as well as as well as okay जैसे कि और example देख लेते हैं in this city in this city in this city अब in this in this city के बाद this is देख लेते हैं this is large circle इसी में add कर दिया अगर as और is आ जाए तो पहले आप आज बनाएंगे इस बनाएंगे नो फ्रेजियोग्राफी अगर आज साथ में आ रहा है फ्रेजियोग्राफी में कैसे बनाएंगे एक large circle above the line क्योंकि पहले as है इसलिए above the line बना है और अगर is as आ जाए तो लाज साकली बनेगा but on the line क्योंकि पहले is है और is जो है वो on the line बनता है ठीक है तो यह थे हमारे कुछ फ्रेजियोग्राफी के examples यह मैंने अभी आपको large circles में बताएं हम और भी examples देख सकते हैं जैसे की some common phraseography जैसे की I thank you अगर I thank you आ जाए तो आप कैसे लिखेंगे I मैंने आपको बताया था I thank as usual above the line और यू उसी के साथ attach कर दिया तो I thank you next I have the देख लेते हैं I have the I have the the आया इसलिए हमने इसके साथ एक tick attach कर दिया I see see always short form नहीं है dark dot bubble है तो through the line बनेगा I above the line see I see attach कर दिया अब जैसे की I will be I will be I will be हमने आय पूरा इसलिए नहीं बनाया क्योंकि हम फ्रेजियोग्राफी कर रहे हैं attach करते हैं फ्रेजियोग्राफी में इसलिए अब जैसे की you will आ जाए you और will तो पहले you फिर उसी के साथ will अगर you will be आ जाए you will be so you will be उसी के साथ attach कर देंगे how can they जैसे की how और can अभी हमने पढ़ा है और they हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था so how can they how can they देखते है how as usual on the line can उसी के साथ attach कर दिया और they so how can they so यह थे हमारे कुछ फ्रेजियोग्राफिक की एक्जाम्पिल्स अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज मुझे comment section में बता दे न यह आज हमने फ्रेजियोग्राफिक कर ली next video का topic होगा हमारा हम देखेंगे क्या है तब तक के लिए share this video like this video and comment section में बताओ की video कैसी लगी and subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon so that when I will come online you will receive the notifications okay bye